जो पूरा जो ये घटनाक्रम था ये हमने आपको दिखाया 25 तारीख से लेकर अब तक। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम में Vistaar News लगा हुआ था, कई लोग लगे हुए थे, पूरा परिवार। परिवार में कुछ लोगों का नाम मैं ले देना चाहता हूं, प्रवीण चौ, प्रदीप चौबे, निशांत जी, त्रिपाठी जी, अनुराग, दुर्गेश साहू, किशन साहू, खिलेन जी, प्रवीण, रवि गुप्ता, जगदीश, सूर्यपाल, मुकेश दरियाब, अभिषेक गर्ग, अंशुल, मुर्तजा जी, सोमेश्वर, प्रशांत। इसके साथ आउटपुट, इनपुट, तकनीकी, वीडियो एडिटर, पीसीआर, प्रबंधन, भोपाल, दिल्ली, सभी की टीम हमारी लगी हुई थी। जब हमारे संपादक कहते हैं कि Vistaar News रीजनल या नेशनल नहीं, इमोशनल चैनल है, इसका मतलब यही है कि हमारे विस्तार परिवार का एक एक व्यक्ति इस चीज में संलग्न हो जाता है और आपके न्याय को सुनिश्चित करता है। ये थे अप्रत्यक्ष योद्धा। प्रत्यक्ष जो हमारे सहयोगी थे, जो प्रत्यक्ष हमारे साथी थे, जो हमारे इमोशनल लोग हैं, उनको देखिए अब टीवी में और फिर मैं उनसे बातचीत करूंगा। देखिए आप तस्वीर में देखिए, हमारे साथ मृगेंद्र पांडे दिख रहे हैं, आशीष दुबे दिख रहे हैं, दिलीप शर्मा दिख रहे हैं और हमारे ब्यूरो चीफ मृगेंद्र पांडे दिख रहे हैं। और भी साथी हैं, अनमोल तिवारी, रवि मिरी, अनिल सिंह, ये सब जुड़ेंगे और उनके साथ मुखातिब कराऊंगा। लेकिन इन योद्धाओं को भी देखिए, माफ कीजिएगा योद्धा मैं कह दे रहा हूं गलती से, लेकिन वास्तव में ये कौन है पता आपको? ये हैं इमोशनल लोग। इमोशनल लोग क्यों? क्योंकि ये आपके परिवार की तरह हैं और जब आपकी बात आती है तो ये खड़े हो जाते हैं और आपके दर्द को साझा करते हैं। सबसे पहले मैं भूपेंद्र का रुख करूंगा, क्योंकि भूपेंद्र ही वो व्यक्ति हैं जो सबसे पहले बेमेतरा में ब्लास्ट होता है तो पहुंचते हैं। भूपेंद्र, गरीबों की बात थी, बड़ा दर्द था और अब जाकर चेक सौंपे गए हैं। Vistaar News की मुहिम रंग लाई है। आपको इस महायज्ञ में कितना संतोष मिल रहा है? खुशी शब्द तो नहीं कह सकता क्योंकि 8 लोग चले गए, 10 लोग चले गए, लेकिन कैसा संतोष महसूस कर रहे हैं भूपेंद्र? और हल्का सा वो मंजर बता दीजिएगा जब आपके पास पहला फोन आया था इस घटना को लेकर।
जी, जैसे ही मुझे जानकारी मिली 25 तारीख के सुबह सवा आठ बजे की ये समय होती है जब हमारे पीसीआर टीम से फोन आती है, हमारी कंपनी से फोन आती है कि बेमेतरा में एक बड़ी ब्लास्ट की घटना हो जाती है। तब मैंने तत्काल तैयार होकर उस घटना स्थल के लिए रवाना हुआ और घटना स्थल पहुंचकर तत्काल वीडियो फुटेज तैयार कर Vistaar News को टीम को भेजता हूँ और वहीं से इस पूरे घटना की सिलसिला चालू होती है और Vistaar News एक एक संवेदना को व्यक्त करते हुए एक एक लोग, एक एक पीड़ित परिवार को दिखाते हुए इस पूरी घटना को हम 4 दिन तक दिखाते हैं, उनकी दर्द को दिखाते हैं जो इस घटना में अ, खत्म हुए उन घायल लोगों को दिखाते हैं, जो इस जो ब्लास्ट हुई उस घटना में जो पीड़ित लोग हैं उनके दर्द को दिखाएं, जिनके घर की बेटे की जो बेटे हैं वो चिराग छिन गए उन लोगों को दिखाएं, किसी की बेटे छिन गए, किसी की जो बाप छिन गए, इन सारी तमाम चीजों को हमने दिखाया, Vistaar News की पूरी टीम ने दिखाया, तब जाके कहीं सरकार की नींद खुली, प्रशासन की नींद खुली, फैक्ट्री प्रबंधन की नींद खुली और आज आखिरी दिन, पांचवीं दिन कहीं ना कहीं कंपनी मालिक है उनको परिजनों को उनतीस लाख रुपए की चेक सौंपना पड़ गया। जी कपिल।
भूपेंद्र, बिल्कुल आपको संतोष मिला, आपने साझा किया वो पल, बहुत बहुत आपका शुक्रिया, आप जुड़े रहिएगा। अब मैं रुख करना चाहूंगा इस घटना के बाद मृगेंद्र पांडे हमारे स्टेट ब्यूरो और इसके साथ अनमोल तिवारी पहुंचे थे। अनमोल जुड़ेंगे हमारे साथ और दिलीप शर्मा भी पहुंचे थे, दोनों जुड़े हुए हैं। ब्यूरो चीफ, मैं मृगेंद्र पांडे का रुख करना चाहूंगा। मृगेंद्र जी, कितना संतोष महसूस कर रहे हैं आप? अब 30 लाख मिला है, क्षतिपूर्ति तो नहीं की जा सकती जान की, लेकिन पैसों से गुजारा तो हो सकता है।
देखिए, हमारे संपादक ज्ञानेंद्र तिवारी का मानना है कि हम लोग एक इमोशनल चैनल हैं, हम लोगों की भावनाओं के साथ हैं। आम आदमी, गरीब, मजदूर, बेसहारा, उनकी आवाज़ बनना हमारा फ़र्ज है। और आज जो बेमेतरा की घटना हुई, बेमेतरा की घटना पे पिछले पाँच दिन से जिस तरीके से Vistaar News डटा रहा, लगा रहा, उन मजदूरों की बात जिनके चीथड़े उड़ गए, आप समझिए उस परिवार पर क्या गुजर रही होगी जो अपने बच्चों के सौ तक नहीं प्राप्त कर पाया। उन लोगों के पक्ष में हम लगातार खड़े रहे और लगातार बात करते रहे, हर व्यक्ति के बारे में बताते रहे, उनकी बातों को प्रशासन तक पहुंचाया, <clears throat> कंपनी प्रबंधन तक पहुंचाया। और आज जो परिणाम आया वो काफ़ी सुखद है। हमें भी अच्छा लग रहा है कि हमारी एक मुहिम जिसे लेकर पिछले पाँच दिनों से लगातार हम कवरेज कर रहे थे, उस मुहिम को एक अंजाम तक पहुंचा पाए। हमारे साथी रवि मिरी भी हैं जो हमारे साथ ग्राउंड जीरो पर तो नहीं थे, लेकिन लगातार वो बता रहे थे, यहाँ न्यूज़ रूम से जो लगातार अपडेट आ रहे थे वो पहुंचा रहे थे। हम रवि मिरी से भी बात करेंगे। रवि, कैसा लग रहा है आपको?
किसी ने भाई खोया है, पिता खोया है, किसी ने दोस्त खोया है, किसी ने पति खोया है, बेटा खोया है, उनका गम हम बता नहीं सकते, लेकिन आर्थिक सहायता से कुछ हद तक उनको राहत मिली है, तो उस राहत को हम भी महसूस कर सकते हैं। लेकिन हमारे सभी दर्शकों को मैं ये कहना चाहूँगा कि हम किसी की आवाज़ दबने नहीं देंगे, अन्याय सहने नहीं देंगे और उनके हर न्याय की लड़ाई को हम लड़ते रहेंगे। मृगेंद्र।
तो देखिए, हर लड़ाई को लड़ने के लिए हम
मृगेंद्र, एक चीज और, माफी चाहूंगा, रोक रहा हूं आपको, एक चीज और, जब आपने कलेक्टर से मजबूती के साथ सवाल पूछा था कि डिस्टिलरी कंपनी पर त्वरित, त्वरित रूप से 25 लाख रुपए क्षतिपूर्ति के लिए दिए गए थे, उस समय तो जवाब नहीं मिला था, लेकिन कहीं ना कहीं उस सवाल का भी अंतर्मन में गहरा प्रभाव था कि 25 लाख जब डिस्टिलरी कंपनी में मिल सकता है तो फिर हमारे तो बारूद से ही हमारे लोग मरे थे।
जी देखिए, हमने उन सभी बातों को पहुंचाने की कोशिश की जो हाल फिलहाल की घटना हुई, जिस तरीके से लोगों को मुआवजा दिया गया। आप देख रहे हैं, पहले दिन कंपनी प्रबंधन की तरफ से सिर्फ 5 लाख रुपए दिया देने की बात आई, ग्रामीण नाराज हो गए, स्थानीय लोग नाराज हो गए। उसके बाद हमने कलेक्टर से बात की, उन्होंने कहा कि हम कंपनी से कहेंगे कि 10 लाख रुपए दे। तब Vistaar News ने उन्हें बताया कि पिछली घटना जो केडिया डिस्टिलरी की घटना हुई थी उसमें 25 लाख रुपए मुआवजा मिला था। आज <clears throat> परिवार, जो पीड़ित परिवार है, वो 30 लाख के मुआवजे पर तैयार हुआ और राज्य सरकार की तरफ से 5 लाख रुपए दिए गए। कुल मिलाकर एक गरीब परिवार को 35 लाख की सहायता मिली। जो Vistaar News की मुहिम थी वो अंततः सफल रही। जी।
शुक्रिया मृगेंद्र, बने रहिए आप हमारे साथ, बने रहिए, जुड़े रहिए। मन तो कर रहा है कि आप लोगों से घंटों घंटे बात हो जाए, लेकिन वक्त की पाबंदी होती है। अब मैं अगले इमोशनल व्यक्ति और हमारे परिवार के सदस्य दिलीप शर्मा जी का रुख करूंगा। दिलीप, कवर्धा की हादसे का जख्म भरा ही नहीं था, लेकिन बेमेतरा का यह हादसा आ गया और आप यहां पहुंचे, इतना कष्ट देखा, और आप जब वहां पहुंचे तो वहां प्रबंधन ने लापरवाही भी की, आपसे बद-, बदतमीजी भी करने की कोशिश की। अब आपकी जो वो रंगत थी, आपकी जो मेहनत थी, अब पूर्णता को प्राप्त कर रही है। आपके मन में क्या संतोष मिल रहा है दिलीप?
देखिए नितेश, आपने एक शब्द कहा था कि हम रीजनल नहीं, नेशनल नहीं, हम एक इमोशनल चैनल है और हम जो भी लोग हम हमारे विस्तार की टीम काम करती है वो इमोशनल से जुड़े होते हैं। जब मैं इस हादसे में जब पहली दफा जब पहुंचा था तो वहां पे मुझे लो, लोग दिखे थे जो अपने परिवार की तलाश में जुटे थे। किसी को कुछ नहीं पता था कि उनके परिवार सुबह काम करने गए थे, किसकी जान गई है, किसकी नहीं गई है, कौन लापता है। उन इमोशन को मैंने गहराई से समझा था और मैंने भी और मेरे Vistaar News की टीम ने गहरा अपनी जान और जोखिम में डालकर उस फैक्ट्री में प्रवेश किया था। उस फैक्ट्री में सबको जाने के लिए रोक दिया था, लेकिन हम जनता से जुड़े थे, वहाँ की लोग की आवाज सुनाना चाहते थे, उनके आंसू को जानना चाहते थे कि आखिर उस फैक्ट्री में हुआ क्या था। जब हम उस फैक्ट्री के अंदर जैसे जैसे बढ़ते गए ना नितेश, वहां पे जो मंजर था काफी डरावना था।
हम्म
विस्फोट इतने बड़े थे कि हम ना अपने उन इमोशनल को याद करके अपने आप में ताकत महसूस करते थे, एनर्जी लाते थे। 40 से 45 डिग्री के उस समय तापमान था, गर्मी भीषण थी। अब बारूद फैक्ट्री में घुस कर न्यूज कवर करना काफी संघर्षपूर्ण होता है, लेकिन एक ताकत थी हमारे लिए कि हम उन श्रमिक मजदूरों परिजनों का जो इमोशन था और जो हमारे में इमोशन था उसको ताकत बनकर सामने थी। हमने वो हर तस्वीर दिखाई, हर वो जगह दिखाया, हर लोगों से बात की, लगातार इस पे जुड़े रहे। जब हम जब भी हम कहीं पे वहां पे जाते थे ना तो ग्रामीण बोलते थे भैया मैं आपको कल देखा था, आज भी देख रहा हूँ, आप लोग जहां जाते हो आप लोग Vistaar News देख रहे हैं। तो यही हमारी ताकत थी और हमने जो इमोशन से और जिस ताकत से, जिस बहादुरी से आज जो Vistaar News ने जो अपना मुहिम चलाया था, आज वो उसका सही सकारात्मक रूप निकल कर सामने। मैं थोड़ा इमोशनल हो रहा हूँ क्योंकि मैं जो स्थिति समझ रहा हूँ कि, कि घर से किसी के जाना वो कितने भी करोड़ों रुपए भी दे दे आप उसे भर नहीं सकते, लेकिन थोड़ी बहुत राहत जो परिजनों को मिली है, 30 लाख रुपए का मुआवजा प्रबंधन ने दिया है, वो कहीं ना कहीं उनकी आर्थिक संबल को मजबूत करेगा। और मैं तो ये कहूंगा कि अब परिवार के वैसे लोग हैं जो वहां पे और भी लोग जो मजदूर काम करते हैं, उनसे थोड़ा से अपने परिवार के ओर से समझाना चाहिए कि थोड़ा सावधानी बरत के किसी भी फैक्ट्री में जाए, इस तरह के फैक्ट्री में जाए तो पूरा सिस्टम के साथ जाए। क्योंकि मैं थोड़ा इमोशनल हो रहा हूँ नितेश, थोड़ा एक्सप्लेन करिएगा।
बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन मेरा एक अभी एक और मुहिम बचा है कि प्रबंधन के ऊपर एफआईआर दर्ज अब तक नहीं हुई है।
बिल्कुल दिलीप, उसकी भी बात करेंगे, सारी चीजें बात करते हैं और सलाम करते हैं आप जैसे अपने कर्मवीरों को, विस्तार परिवार के सदस्यों को जो इस भावनात्मक रूप से बात रखते हैं।
प्रबंधन के ऊपर एफआईआर।
अनमोल मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं जो पहले ही दिन से 25 तारीख से सात बजकर सत्तावन मिनट से लेकर आज 29 तारीख तक, इस क्षण तक हमारे साथ इस घटना को कवर कर रहे हैं और उनके साथ परिवार भी हैं जिनको ये मुआवजा मिला है। अनमोल, परिवार वालों से आप उनका संतोष पूछ लीजिए और फिर अपनी व्यक्तिगत कहानी बताइए, 5 दिनों में आप क्या महसूस कर रहे हैं आखिरी आज जब ये पूरा वाकया हुआ है।
बिल्कुल नितेश, आपने सही कहा कि पहले मैं परिवार वालों से बातचीत करता हूं, क्योंकि सबने अपने इमोशंस को बता दिया और मेरा इमोशंस जो है इन परिवार से जुड़ा हुआ है। ये वही परिवार है जिसके साथ मैं पिछले पाँच दिन जो है वो बिता रहा था, उनके साथ रात को था, दिन में था, हर समय मैं इनके साथ रहा हूं। और आज जब मुआवजा मिला इस पूरे परिवार को तो मुझे संतोष है। Vistaar News लगातार पाँच दिन आप लोग के साथ था, क्या कहेंगे?
मैं धन्यवाद चाहता हूँ Vistaar News का, जो पाँच दिनों से मेरे साथ संपर्क में रहे, लेकिन कंपनी का कोई प्रबंधक आए नहीं थे। और मैं आज चेक मिला मेरे को, बहुत बहुत धन्यवाद Vistaar News से।
चेक दिखाइए जो आपको मिला है।
ये चेक है।
ये नितेश, आप तस्वीरों में देखिए कि ये राजू ध्रुव के पिता हमारे साथ हैं। ये वही राजू ध्रुव के पिता हैं जिन्होंने सबसे पहले पुष्टि कर दी थी Vistaar News पर कि 30 लाख मुआवजा मिलने जा रहा है। और इनके हाथ में देखिए ये चेक है और ये Vistaar News की मुहिम जो है वो रंग लाई है। और देखिए इस चेक को आप ध्यान से देखिए, इस चेक के लिए हमने लड़ाई लड़ी है नितेश, इस चेक के लिए हमने रात दिन एक कर दिया था और आज ये चेक जो है पीड़ित परिवार के हाथ में है। खैर देखिए इस चेक, ये जो चेक है ये दुख, दुख और दर्द को नहीं मिटा सकता।
बिल्कुल बिल्कुल अनमोल, इस चेक से क्षतिपूर्ति नहीं हो सकती जो अपना चला गया। इनकी मां से बात करिए, करिए मां से बात करिए।
बिल्कुल देखिए, एक माता ने अपनी, अपने बेटे को खोया है, लेकिन आज Vistaar News लगातार आपकी खबर को दिखाया और आज मुआवजा मिल गया।
का बोलूँ तुला बने हैं।
इमोशनल हो रही हैं भावनात्मक रूप से। आप देखिए एक माँ है, इनके लिए कुछ भी बोल पाना भी आसान नहीं है। माता जी, न्यूज़ चैनल आपके साथ लगातार था पाँच दिन, कुछ कहेंगी क्या?
दीदी से पाँच दिन तक साथ संग में।
बिल्कुल देखिए अभी भी इमोशनल है और पूरा देखिए आज पूरा परिवार पीछे बैठा हुआ है। आज पूरा परिवार इस दुख की घड़ी में परिवार के साथ संबल बना हुआ है नितेश। और मुझे आज संतोष है ये बोलते हुए कि पहले दिन से 25 मई से लेकर के आज 29 मई तक मैं इस गांव में हूं और यही मेरा परिवार है और यही मेरा इमोशन है और Vistaar News का भी यही इमोशन है। और जो हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर बोलते हैं कि हम, हम नेशनल या रीजनल नहीं है, इमोशनल है, उसका ये तस्वीर गवाह है कि आज हमारे हाथ में मुआवजे का ये चेक है, इसीलिए हम इमोशनल चैनल हैं।
बिल्कुल
जी नितेश।
बिल्कुल। अब हमारे साथ अगले साथी हमारे जुड़ रहे हैं आशीष दुबे। आप सोच रहे होंगे आशीष बिलासपुर के हैं, लेकिन कोरबा गए, सिंगरौली गए, जहां जहां फैक्ट्री थी वहां हमारे साथी गए। आशीष, भरी तपती जलती इस गर्मी में 45 डिग्री से जहां ज्यादा सूरज तापमान कर रहा हो, ताप दे रहा हो, आप गए और अब आप कैसा संतोष महसूस कर रहे हैं आशीष?
बिल्कुल नितेश, न्याय की जो है जीत हुई है, संविधान सर्वोपरि है। मैं जब खबरें देखता हूँ तो आम होती है, लेकिन ये एक ऐसी खबर थी जो मेरे दिल का हिस्सा बन गई, मेरे परिवार के दिलों का हिस्सा बन गई, मेरे आसपास के लोगों के दिलों का हिस्सा बन गई। उसका कारण था कि जिन्होंने अपने बच्चों को खोया, जिन माओ ने, जिन पिता ने अपने बच्चे से बिछड़ गए, वो न्याय दिलाने वाली, वो इमोशंस को क्रिएट करने वाली, और उसी इमोशंस की जीत है जो हमारे चार साथी, पांच साथी लगातार जुड़े हैं और लगातार उस इमोशंस की चर्चा कर रहे हैं। एक मोरल सपोर्ट होता है नितेश, जब भी कोई रिपोर्टर खबर करने जाता है ग्राउंड पर, जब उसका संपादक उसे सपोर्ट करता है, मैं धन्यवाद देता हूं, प्रणाम और नतमस्तक करता हूं अपने एडिटर को, ज्ञानेंद्र तिवारी को, जो लगातार हमें इस बात के लिए मोरल सपोर्ट दे रहे हैं कि न्याय तक हम डटे रहेंगे उस ग्राउंड पर। और उसी का एक उदाहरण था हमारा कोरबा जाना।
नितेश, मैं एक बात बताना चाहता हूं कि जब फोन आया रवि मिरी का पीसीआर की टीम से कि आपको कोरबा निकलना है, मुझे उस पल गौरव महसूस हो रहा था क्योंकि मैं तीन दिन से उस खबर को देख रहा था। और मेरे साथ मैंने कैमरामैन छवि कश्यप है, जो मैं बिल्कुल उनका नाम इसलिए लूँगा कि वो 10 किलोमीटर 12 किलोमीटर जहाँ जहाँ तक हमने फैक्ट्रियों को ढूंढा, उस ब्लास्टिंग कंपनी की फैक्ट्री को और उसके अन्य शाखाओं को, वो मेरे साथ रहे। तपती गर्मी में वो गर्म हवा जो सड़क से कान पर पड़ रही थी, आंखों में पड़ रही थी, हम लोगों ने उस सारी चीज़ों की परवाह नहीं की। वो कोरबा जैसी जगह जहां काला धुआं, काला खदान हम हमारे काम को, हमारे अंजाम को प्रभावित कर रहा था, लेकिन हम लोग बिल्कुल कहीं रुके नहीं।
जी
और हमने आज
बिल्कुल आशीष, आप रुके नहीं, झुके नहीं, अड़े रहे और आप लगातार आपके अपनों की आवाज रखते रहे। मृगेंद्र, आशीष, दिलीप, अनमोल, तमाम साथियों का मैं शुक्रिया करता हूं आप जो जुड़े।